मानसून का असर अब फसलों पर पड़ता दिखाई दे रहा है। बिहार में मानसून सीजन देखने को मिल रहा है, लेकिन मानसून वाली बारिश नहीं। राज्य के 20 ऐसे जिले हैं जहां पर बारिश औसत से काफ़ी कम है। इसमें एक दर्जन जिले तो ऐसे हैं जहां सामान्य से 50 फीसद से भी कम बारिश देखने को मिली है। इन जिलों में हालात काफ़ी खराब हैं। मौसम विभाग के मुताबिक मानसूनी बारिश नहीं हो रही। पटना सहित राज्य के अन्य जिलों में छिटपुट बारिश हो रही है। ऐसी बारिश से खेती का काम पूरी तरह से ठप हो गया है। किसानों को धान की रोपाई में डीजल का खर्च भारी पड़ रहा है। अधिक संख्या में किसान बारिश को लेकर टकटकी लगाए हुए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून जून से लेकर सितंबर तक होता है, लेकिन जून और सितंबर में बारिश कम होती है। ऐसे में जुलाई और अगस्त में ही बारिश का पूरा जोर होता है। इन दोनों महीनों में बारिश में फिलहाल कमी देखने को मिली और जिसके चलते सूखे जैसे हालात होते दिखाई दे रहे हैं। बिहार में जुलाई में भी कम बारिश दर्ज की गई और अब अगस्त में भी वही हाल है। अगस्त महीने में बारिश की थोड़ी बहुत उम्मीद है। सितंबर में तो मानसून की वापसी होने लगती है। ऐसे में बारिश की संभावनाएं काफ़ी कम हो जाती हैं। बिहार में कम बारिश का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट धान की खेती पर होता दिखाई दिया है। राज्य धान की खेती को लेकर प्रमुख है। साल में किसान अमूमन दो फसल उगाते हैं। धान की फसल तो सूखा से ही मार खाती दिखाई दे रही है। धान की फसल में पानी क्योंकि सबसे अधिक चाहिए होता है, इस कारण से पंप सेट से काफ़ी पैसा लग जाता है और किसानों की पूरी पूंजी डीजल में लग जाती है। इस कारण किसान बारिश के इंतजार में रह जाते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए बिहार के अंदर मानसून इस बार कम आता दिखाई दे रहा है और जिसका असर सीधा धान की फसल पर पड़ता नजर आ रहा है। Bureau report, market times TV.